हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपके लिए लाई हूँ कुछ ऐसे organizer जो मैंने खुद बनाए हैं और जिसे बनाकर आप अपने घर को ऑर्गेनाइज तो कर ही सकते हैं, साथ में पैसों की बचत भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है ये चावलों का कट्टा, हम इसको कट्टा बोलते हैं, आप इसको थैला, बैग कुछ भी बोल सकते हैं। तो मैंने ये चावल वाला थैला लिया है जिसमें चावल आते हैं और उसके साथ मैंने लिया है ये कपड़ा। आपको जो भी कपड़ा लेना है वो थोड़ा सा मोटा होना चाहिए और जो भी ये थैला ना इससे ये बड़ा होना चाहिए, कम से कम इसको आपको आधा मीटर बड़ा रखना है। उसके बाद आपको ये जो कपड़ा है ना इसको इस थैले के ऊपर रखकर ऊपर से सिलना है। देखिए जिस तरह से मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ, मैंने यहाँ पर दो सिलाई लगाई हैं जिससे कि अच्छे से मजबूत हो सके और ये इस जगह फिक्स हो सके। तो मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। सिलाई का काम ना आपको बहुत ज़्यादा आराम से करना है और बहुत ज़्यादा सुकून से इसको करना है। अगर आप जल्दबाजी में करोगे ना तो आपका काम तो ख़राब हो गई, फिर ऊपर से ना वो फिनिशिंग और वो सफाई भी नहीं आ पाएगी। तो देखिए मैंने यहाँ पर दो सिलाई लगा कर ना इसको जोड़ लिया है। अब ये जो organizer मैं बना रही हूँ ना, मैं इसकी चौड़ाई नाप रही हूँ कि मुझे इसको कितना चौड़ा रखना है। तो आपको जहाँ पर भी ये organizer रखना है ना, आपको सबसे पहले उसी साइज़ का organizer आपको ये बनाना है, क्योंकि अगर आप उसको बड़ा बना देंगे ना तो रखा हुआ अच्छा भी नहीं लगेगा, चाहे आप उसको कितनी भी सफाई से और कितनी भी अच्छे तरीके से बनाएं। तो सबसे पहले ना आपको उसका साइज़ आपको अच्छे से चेक कर लेना है। तो मुझे जितना चौड़ा रखना है मैंने इसको कट कर लिया है एक साइड से और दूसरी साइड बंद है। देखिए जहाँ पर ये साइड मैंने खोल दी है काट कर, और इस साइड जहाँ आप ये क्लोथ पिन देख रहे हैं ना, यहाँ से मैंने इसको फोल्ड करके रखा हुआ है ताकि मुझे पता चल जाए कि प्रॉपर साइज क्या है और प्रॉपर शेप वो कैसा। देखिए इस तरह से मैंने इसको रख लिया है। तो जिस साइड क्लोथ पिन लगी हुई है ये साइड बंद है और ये वाली जो दूसरी साइड आप देख रहे हैं ना ये साइड खुली है, और ये वाली जो साइड है यहाँ पर मैंने अभी अभी आपको सिलाई लगाकर दिखाई है। तो अब ना हमने जो ये organizer बनाना है हमें इसे क्या करना है, यहाँ पर जो आप ये वाला हिस्सा देख रहे हैं ना इधर साइड वाला, तो इस साइड की अभी हमें सिलाई इधर से नहीं लगानी है, अभी हमें से इसको लंबाई में हम इसकी चौड़ाई में सिलाई लगाएंगे यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक कपड़ा लिया है, इसको आपको सही से फिक्स करना है और इस जगह से लेकर ना आपको ऐसे करके चौड़ाई में इसकी सिलाई लगानी है, ठीक है। तो और इस चौड़ाई में जब हम सिलाई लगाएंगे तो इसकी पॉकेट टाइप बन जाएगी। तो देखिए इस तरह से ना आपको यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है और ये सिलाई ना आपको डबल लगानी है, जिससे कि जो भी आप बना रहे हैं ना अच्छे से वो जो सिलाई है ना वो पक्की हो जाए, वो कहीं से खुले नहीं। तो देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है और सिलाई को मैंने डबल करा है। उसके बाद ये वाला जो कपड़ा है ना, अब हम इसे ऊपर की तरफ दो से तीन इंच खींचेंगे और दो तीन इंच खींचने के बाद फिर हम दोबारा से यहाँ पर सिलाई लगाएंगे, जिससे कि ये थोड़ी सी बड़े पॉकेट हमारी बनकर तैयार हो। तो मैंने कपड़े को थोड़ा सा आगे खींचा है और आगे खींचने के बाद फिर से हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे इसकी चौड़ाई में, जैसे हमने वहां लगाई है। तो देखिए इस तरह से हमें इसको रेडी कर लेना है। आ, यहाँ पर देखिए दो से तीन इंच कपड़ा छोड़ के हमें फिर से सिलाई लगानी है। फिर हमें ऐसी करना है, आगे की तरफ जाना है, वहां पर सिलाई लगानी है। देखिए इस तरह से सिलाई लगानी है। फिर इस कपड़े को दो तीन इंच आगे खींचना है।
और फिर हमें ऐसे ही सिलाई लगानी है। तो आपको पॉकेट बनाने के लिए ना आपको एक सिलाई लगानी है, फिर कपड़े को दो तीन इंच आगे की तरफ खींचना है और फिर उसके दूसरी सिरे पर आपको सिलाई लगाने देनी है। इस तरह से देखिए, इस तरह से कपड़ा आगे खींचा हमने और फिर आपको आगे इस तरह से सिलाई लगानी है, ठीक है। तो आप सबके अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किस तरह से मैंने ये पॉकेट बनाई है, मैंने आपको यहाँ पर बनाकर दिखाई है। तो देखिए पॉकेट मैंने बना ली है। अब हम आए हैं लास्ट में, जो इसका सिरा खुला हुआ है एक साइड में तो हमने सिलाई लगा ली थी। अब यहाँ पर हमें इस हैंगर को अटैच करना है। तो हमने क्या करा है, जो हमने नीचे इसके थैला लगाया है और उसके ऊपर हमने कपड़ा लगाया है, तो बीच की जो जगह है ना, जो थैले के बीच की जगह है, वहां पर देखिए हमको इस तरह से इस हैंगर को रखना है। आपको अच्छे से दिखाई दे रहा होगा, जो थैला है उसके बीच में मैंने हैंगर रखा है और ऊपर हमारा कपड़ा फिक्स हुआ हुआ है जो हमने अभी सिलाई करी है। अब हमें इस हैंगर को इस थैले के और कपड़े के अंदर हमें इसको अटैच करना है, तो वो भी हम सिलाई से ही करेंगे। देखिए इस तरह से दोनों हैंगर को हमें बीच में रखना है और हैंगर के दोनों साइड में हमें आराम से सिलाई लगा देनी है। तो ये इसके अंदर ना अच्छे से फिक्स हो जाएगा, कहीं भी इधर उधर ये हिलकर नहीं जाएगा। देखिए इस तरह से तो आपको आराम से दिखाई दे रहा होगा कि मैं किस तरह से सिलाई लगा रही हूँ और मैं बहुत आराम आराम से आपको ये करके बता रही हूँ। और ये सिलाई लगानी इतनी आसान है कि इस जिन लेडीज़ को सिलाई नहीं भी आती है ना, वो भी इसको आराम से बना सकती हैं, बहुत ईजी है ये। और उसके बाद जो ये ऊपर का हिस्सा अब हमारा बच गया है, यहाँ भी हम इसको सिलाई लगा के इसको अच्छे से हम बंद कर लेंगे। और जो ये हैंगर है ना हमारा, ये इसके अंदर अच्छे से फिक्स हो गया है। तो वो लेडीज़ जो जिनको सिलाई आती है, जो परफेक्ट है, वो तो हर चीज़ कर ही लेती है, लेकिन ये मेरी उन बहनों के लिए है जिनको सिलाई नहीं आती है, वो भी बहुत आराम से इसको बना लेंगी, क्योंकि इसमें मैंने सीधी सीधी सिलाई लगाई है और बहुत आसान तरीके से मैंने इसको बनाकर बताया, कोई भी इसको आराम से बना लेगा और ये बनने के बाद बहुत अच्छा लगेगा। तो देखिए अब मैंने ऊपर हैंगर भी अटैच कर लिया। अब ये वाली साइड हमारी जो हमने काट के चौड़ाई में से कम करी थी ना, क्योंकि बहुत चौड़ा था और हमें कम चाहिए था, तो वो उस वाले हिस्से में अब हम सिलाई लगाएंगे और उसको हम बंद कर लेंगे। देखिए जहाँ पर मैंने पिन से इसको यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे, मैंने क्लोथ पिन लगा के ना इसको अच्छे से आपको करके दिखाया। अब मैं इसको सिलाई लगा कर ना यहाँ से भी बंद कर रही हूँ, जिससे कि ये जो धागे वगैरह ये भी नहीं दिखेंगे और इसकी अच्छे से फिनिशिंग हो जाएगी और ये रखा हुआ भी अच्छा लगेगा। तो आप इसको बनाकर ज़रूर देखिएगा, बनने के बाद बहुत ज़्यादा अच्छा लगा और बहुत सारा सामान इसके अंदर आ गया। तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा और बनाने के बाद मुझे आप बताना कि आपको ये कैसा लगा। अगर आपको पसंद आता ना तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो देखिए ये हमारा बनके कंप्लीट हो गया। अब मैं आपको इसको रख कर दिखाऊंगी। इसके अंदर सामान देखिए मैंने इसको यहाँ पर हैंग करा है और मैं यहाँ पर आपको रख कर दिखा रही हूँ। इसके अंदर मैंने shoes रखे हैं। अब ये दूसरी जोड़ी shoes है, ये भी मैं इसी के अंदर रख रही हूँ। सैंडल रख रही हूँ। इसके अंदर आप कुछ भी रख सकते हैं, बच्चों के shoes भी रख सकते हैं, सैंडल रख सकते हैं, कुछ भी सामान। देखिए उसके अंदर ऑलरेडी मैंने एक जोड़ी shoes रख दिए हैं, सैंडल रख दिए और फिर उसके बाद भी मैंने रखा है। देखिए कितना सामान इसके अंदर आ गया है। उसके बाद जो ये छोटी वाली जगह ना, ये भी आपकी वेस्ट नहीं होगी। यहाँ पर आप कॉम्ब रख सकते हैं, छोटी वगैरह, ट्यूब वगैरह, छोटे छोटे जो भी सामान होता है, बहुत सारा सामान इसके अंदर ईजिली आ जाएगा।
और यहाँ पर मैंने आपको टांग कर ये इसलिए दिखाया है क्योंकि अंदर जहाँ मैं मैंने इसको टांगा है ना वहाँ थोड़ा अंधेरा है, तो मैं शूट करके भी आपको दिखाऊंगी, बट वहाँ पर ना आपको शायद इतना अच्छा ना दिखाई दे। तो देखिए यहाँ पर मैं स्प्रे भी रख रही हूँ, बहुत सारा सामान आप इसके अंदर रख सकते हैं। और एक वेस्ट चीज़ से अगर हम इस तरह का organizer बना सकते हैं तो उससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। देखिए क्रीम वगैरह, ट्यूब वगैरह, आप इसके अंदर कुछ भी सामान रख सकते हैं। घर में बहुत सारा सामान ऐसा होता है जिनसे ना हमारा घर बहुत ज़्यादा मैसी दिखता है, फैला हुआ दिखता है, तो बहुत सारा सामान आप इस तरह का आप इसके अंदर रख सकते हैं। देखिए इसके अंदर आप shoes भी रख सकते हैं, सैंडल वगैरह, कुछ भी कॉम वगैरह। और जो ये बड़ी बड़ी पॉकेट है इनके अंदर बड़ा सामान रख सकते हैं। और जो ये छोटी वाली पॉकेट है ना, ये भी वेस्ट नहीं है, इनके अंदर आप छोटा सामान रख सकते हैं। ये देखिए आपको रखे हुए दिखाई दे रहे होंगे, मैंने इसके अंदर shoes, सैंडल सब रखे हैं। और ये देखिए छोटी वाली जो पॉकेट है ना, इसके अंदर मैंने कॉम रखे हैं, ट्यूब रखी हैं। तो आपको ये कैसा लगा आप मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो ज़रा से भी अगर आपको पसंद आती है ना, आप लाइक करिएगा और चैनल को ज़रूर subscribe करिएगा, मुझे थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिएगा। और अभी मैं आपको इसको अंदर टांग कर भी दिखाऊंगी कि ये कितना अच्छा लग रहा है। तो अंदर प्रॉपर लाइट नहीं है, थोड़ा सा ना आपको कलर में फ़र्क लग सकता है, बट मैं अभी आपको हैंग करके दिखा सकती हूँ कि हैंग करने के ये देखिए मैंने ये अलमीरा है ना, अलमीरा के साइड में मैंने इसको टांग दिया है। अब ये ना आपका जो organizer है, आप अगर आप उसको अलमीरा के साइड में टांगेंगे ना तो दिखेगा भी नहीं और इसके अंदर बहुत सारा सामान भी आ जाएगा और अच्छा भी लगेगा। देखिए कितना प्यारा लग रहा है और आराम से हैंग हो चुका है। तो है ना ये कमाल का organizer. आपको ये कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को subscribe करिएगा। नेक्स्ट टिप है मेरी socks को लेकर। घर में जितने भी मेंबर होते हैं ना, सबके socks अलग अलग होते हैं। बच्चों के socks अलग होते हैं, बड़ों के अलग होते हैं। बट कई बार ऐसा होता है कि जब हमें ऑफिस जाना है या स्कूल जाना है, कहीं भी जाना है, तो ना ये मिक्सअप हो जाते हैं और इनको ढूंढने में ना बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो उसके लिए एक छोटी सी टिप ये है कि जब भी आप socks रखते हैं ना, तो एक socks के अंदर उसी के साथ का जो दूसरा socks है ना, वो आप उसके अंदर करके रख दीजिए इस तरह से, और फिर उसको अच्छे से ऊपर से फोल्ड कर दीजिए। तो इससे जो आपके socks है ना, वो एक साथ भी हो जाएंगे और वो खोएंगे भी नहीं और इधर उधर भी वो नहीं होंगे और टाइम पे आपको आराम से मिल जाएंगे इस तरह से। देखिए तो मैंने दोनों socks को एक ही जगह कर दिए। अब आपको कहीं भी जाना है, स्कूल जाना है, ऑफिस जाना है, कहीं भी आपको जाना है, तो आपको ईजिली ये मिल जाएंगे और आप इनको आराम से ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं, ये जगह भी नहीं घेरेंगे। तो आपको ये टिप कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट टिप है हमारी इस तरह की भट्टी या तंदूर को लेकर, जो भी आप इसको बोलना चाहें। तो यहाँ पर बनाने थे हमें सीख कबाब, तो उसके लिए हमें इसको सबसे पहले करना है गरम। तो मैं यहाँ पर आपको एक छोटी सी टिप दूंगी जिससे कि जो आपकी ये भट्टी है बहुत जल्दी गर्म हो जाएगी, आपका तंदूर बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा। तो ये जो कोयले है ना, कोयले को पहले आपको आग जलानी है थोड़ी सी, उसके बाद आपको लेना है ड्रायर, और ड्रायर में से जो आपको उसकी ठंडी हवा है ना, वहाँ से आपको इसको प्रेशर देना है। गर्म हवा से नहीं करना है, ठंडी हवा से करना है, तो बहुत जल्दी और बहुत ईजिली ये जल जाएगी। तो आपको ये सारी टिप कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बताइएगा। video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, चैनल को subscribe करिएगा, video को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।